Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज देखिए हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात करने वाले हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है एक रिलायंस में इन्होंने ट्रेड ली हुई है, रिलायंस में ट्रेड ली हुई है और इन्होंने जो अपनी क्वांटिटी रखी है वो 250, मतलब एक ही लॉट में ये काम कर रहे हैं। लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे इनका लॉस कितना हो चुका है, आठ हज़ार तीन सौ रुपये का इनका लॉस हो चुका है। और आप देखिए इन्होंने जो बाई किया था, बाई किया था 56 पे और अभी जो प्राइस चल रहा है वो चल रहा है 22.80, मतलब कि इनका 34 पॉइंट्स का जो है लॉस हो चुका है फ़िलहाल जो है। तो इनकी गलतियाँ क्या-क्या हैं अगर हम उनके बारे में बात करें तो गलतियाँ आप देखिए, इन्होंने जो है पहली बात तो इन्हें options trading की है, जो कि मैंने आपको बताया है कि options trading में आपको ऐसे लगाना चाहिए। और आप देखिए इन्होंने जो है यहाँ पे बोला है कि मुझे ऐसे लगाना ही नहीं आता है। तो जैसा कि मैंने आपको मेरी कल वाली वीडियो में बताया था कि अगर options trading आप करते हैं तो आपको ऐसे लगाना चाहिए वहाँ पे, ताकि अगर अचानक से मूव आती है और आपका लॉस भी लिमिटेड ही रहे तो आपको लॉस ज़्यादा नहीं हो। फिर आप दूसरी अगर जो इनकी बहुत ही एक बड़ी मिस्टेक है वो है इन्होंने जो है मार्केट को समझ, मार्केट को समझा नहीं, मार्केट बिना मार्केट को समझे मार्केट जो था वो बेयरिश था, लेकिन इन्होंने इनकी जो ट्रेड ली वो कहाँ पे ली, वो बुलिश साइड में ली। क्यों? क्योंकि इनको पता ही नहीं था कि मार्केट जो है वो कैसे मूव करता है, कहाँ पे उन्होंने चार्ट का एनालिसिस किया ही नहीं, उन्होंने बस देखा कि हाँ मार्केट ऊपर के साइड जा रहा है और उन्होंने ट्रेड ले ली। मैं आपको जो है आगे वाली आने वाली वीडियो में आगे बताने वाली हूँ वीडियो में कि उन्होंने कैसे चार्ट में क्या-क्या मूवमेंट आई थी, कैसे कैसे उन्होंने कहाँ पे ट्रेड ली और क्या-क्या इनकी जो मिस्टेक थी वो हुई इस चार्ट में। और जो थर्ड जो मिस्टेक है इनकी वो है कि इन्होंने जो ट्रेड जो ले ली, ठीक है एक दिन ले ली, इनको लॉस हो गया, लेकिन उसी ट्रेड को उन्होंने अगले दिन के लिए कैरी फॉरवर्ड किया। ये ट्रेड उन्होंने फ्राइडे को ली और जो अब जो ये ट्रेड है वो उन्होंने मंडे के लिए छोड़ दी है। तो, तो उनका क्या हुआ कि जो सैटरडे संडे जो हॉलीडेज़ के दिन होते हैं, जो एक ट्रेडर के लिए रेस्ट करने के दिन होते हैं, उन्होंने इन्हें रेस्ट करने के करना ही नहीं समझा। उन्होंने अब उनके पूरे दिमाग में यही चल रहा होगा मेरा आठ हज़ार का लॉस हो गया और अब आने वाले दिन में भी मेरा आने वाला जो लॉस है वो हो जाएगा। और वो मुझसे पूछ रहे हैं कि अब ये बता दो कि जो मार्केट है वो गैप अप ओपन होगा कि नहीं। क्यों? क्योंकि वो टेंशन में है और उनको जो है लॉस हो चुका है और इनका ज़्यादा से ज़्यादा लॉस कितना होगा, इन्होंने 22 पे बाई किया है तो अगर वो ज़ीरो भी होता है तो इनका अभी इसमें पाँच हज़ार का और लॉस हो सकता है। मतलब इन्हें कितना बड़ा लॉस आप देखिए हो सकता है। तो इसीलिए मैं आपको बोलती हूँ, आप अगर options trading करते हैं तो आपको चार्ट एनालिसिस भी आना चाहिए, आपको एसएल जो है कहाँ पे लगाना है वो आना चाहिए, कैसे लगाना है, एसएल ट्रेल कैसे करना है वो आना चाहिए, आपको आपकी क्वांटिटीज़ कैसे रखनी है, कितना आपको जो उस हिसाब से ही आप अपना एसएल भी लगाना सीखिए।
तो आप ये देखिए, ये वन डे का चार्ट है रिलायंस का। रिलायंस में मैंने आप यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है। ट्रेंड लाइन ड्रॉ होने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे मार्केट में कितनी बड़ी एक जो है मूव आई है, जो कि है बेयरिश साइड की। तो हमारे इसमें जो ट्रेड है वो बुलिश साइड की तो किसी भी एंगल से नहीं बनती है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, इन्होंने चार्ट देख, बिना चार्ट देखे ही जैसे मार्केट मूव कर रहा था वैसे ही ट्रेड ले ली। वही इनकी जो सबसे बड़ी मिस्टेक थी और इसी चीज़ के लिए मैं आपको मना करती आई हूँ। और अगर इस दिन की बात करें, फ्राइडे की बात करें, तो फ्राइडे को आप देखिए मार्केट ने कितनी जो है एक बहुत ही रिजेक्शन लिया है। मार्केट शुरू में ऊपर गया, उसी को देखते हुए इन्होंने ट्रेड ले ली। उसके बाद मार्केट ने पूरा जो है रिजेक्शन ले लिया और फिर मार्केट वहीं पर ही मूव करता रहा। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोलती हूँ कि आप लोग ऑप्शंस में ट्रेड ना करके आप लोग इक्विटी में ट्रेड करें, ताकि स्टार्टिंग में आपको जो है चार्ट एनालिसिस सीखने को मिले कि चार्ट एनालिसिस कैसे किया जाता है, स्टॉप लॉस का पता लग जाए कि आपको स्टॉप लॉस जो है वो कहाँ पे लगाना है, कैसे लगाना है, और आप जो है मार्केट को समझ सके, सीख सकें। तो उम्मीद है आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखा होगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, और अगर कोई डाउट्स रहते हैं तो जैसे कि आप हमेशा करते आए हैं मेरे चैनल पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, और लाइक भी कर देना वीडियो को। Thank you.